Welcome to StudyIQ. I am Amit Kilhor and this is the Indian Polity series of Laxmikanth, जिसमें हम लेक्चर नंबर 54 पर पहुंच गए हैं। आज हम Indian Constitution के फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल के बारे में बात करेंगे, which pertains to the chapter number 41 of the Laxmikanth. जो अभी अभी हमारे साथ ज्वाइन किए हैं, हम Indian polity सीरीज में ये सारे के सारे पार्ट्स कर चुके हैं। पार्ट वन जो कि यूनियन एंड टेरिटरी से एसोसिएटेड है, पार्ट टू जो कि सिटीजनशिप्स के बारे में बात करता है, पार्ट थ्री जो कि इंडियन फंडामेंटल राइट्स के बारे में बात करता है, पार्ट फोर डीपीएसपीज के बारे में, एंड पार्ट फोर ए जो कि fundamental duties of the Indian citizens के बारे में बात करता है। इसके बाद काफी जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, जैसे कि पार्ट फाइव जिसमें पूरी की पूरे यूनियन गवर्नमेंट की डिस्कशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, एंड द पार्ट सिक्स जिसमें हमारे स्टेट गवर्नमेंट के बारे में सारी की सारी डिस्कशन है। पार्ट फिफ्थ में सुप्रीम कोर्ट भी हम डिस्कस कर चुके हैं और पार्ट सिक्स में हम subordinate courts and the high courts की भी कंप्लीट डिस्कशन कर चुके हैं। पार्ट सेवन Indian Constitution से रिपील किया जा चुका है, which means it doesn't exist any more. इसके बाद पार्ट एट्थ जिसके अंदर यूनियन टेरिटरीज का डिस्कशन है, पार्ट नाइन और पार्ट नाइन ए जिसमें हमारी जो फाइनल जो third tier of the governance है, यानी कि पंचायती राज सिस्टम और दी म्युनिसिपैलिटीज, उसके बारे में डिस्कशन है। They were added by the seventy third and the seventy fourth amendment act respectively. उसके बाद पार्ट इलेवेंथ और ट्वेल्थ जो कि सेंटर और स्टेट, यानी कि जो ये पार्ट फाइव में सेंटर है, पार्ट सिक्स में स्टेट है, इन दोनों के बीच में लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और फाइनेंशियल तीन टाइप के रिलेशंस है। उन तीनों टाइप्स के रिलेशंस के डिस्कशन कॉन्स्टिट्यूशन के टोटल दो पार्ट्स में दी गई है, पार्ट इलेवन एंड द ट्वेल्थ। हमने पार्ट फोर्टीन ए भी कर लिया है, which discusses specifically about the tribunals, क्योंकि कोर्ट्स से एसोसिएटेड टॉपिक था तो वो हमने कोर्ट्स के साथ ही कर लिया था। हमने इनके बीच में दो और इंपॉर्टेंट टॉपिक किए हैं, पार्ट एटीन्थ और पार्ट ट्वेंटियथ। पार्ट एटीन होता है स्टेट और सेंटर के बीच में इमरजेंसी के समय जो कोई कॉन्टेक्स्ट में उनके रिलेशन होता है, तो इलेवेंथ और ट्वेल्थ के इमीडिएटली बाद हमने पार्ट एटीन कर लिया था, because ये तीनों की तीनों चीजें एक दूसरे से एसोसिएटेड हैं। पार्ट ट्वेंटियथ में आर्टिकल नंबर 368 आता है, यानी कि Indian Constitution को अमेंड करने की क्या प्रोविजंस है and how to do it और क्या-क्या अमेंड किया जा सकता है। ये सारे के सारे पार्ट्स करने से पहले हमने ऑब्वियसली एक major historical background of Indian constitution देखा था and the making of the constitution, basically ये सब बने कैसे थे। इसी तरीके से हम कंटिन्यू करते हुए आगे बढ़ रहे हैं और आज हमारी बारी आ गई है पार्ट टेंथ की, यानी कि दसवां पार्ट संविधान का। इस टेंथ पार्ट में Indian Constitution में स्पेसिफिकली फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल में कुछ शेड्यूल एरियाज की गवर्नेंस का वर्णन है and we will be discussing that today.
आप देख रहे हैं इस समय हमारी जो सीरीज चल रही है, कॉन्सिक्वेंटली हमने पहले स्टेट के बारे में डिस्कस किया था, स्टेट गवर्नेंस के बारे में। उसके बाद हमने जो डिस्कशन किया है नाइन्थ और नाइन्थ ए, यानी कि पंचायती राज सिस्टम और the municipality urban local governance के बारे में डिस्कस किया। फिर हमने जो हमारे देश में एक अलग प्रकार की टेरिटरी होती है, union territory which is different than the states, उसके बारे में डिस्कस किया। And then there is one specific type of area जिसकी गवर्नेंस में कुछ नॉर्मल डिफरेंसेस हैं। Those differences are mentioned in the part tenth, जिसमें शेड्यूल एरियाज मेंशन्ड है। चलिए इसके बारे में आज बात करते हैं। काफी बहुत ही अच्छा और सरल टॉपिक है, ठीक है। आर्टिकल 244 पार्ट टेंथ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एक स्पेशल सिस्टम एनविसेज करता है एडमिनिस्ट्रेशन का, स्पेसिफिकली उन एरियाज को जिनको शेड्यूल एरियाज या शेड्यूल ट्राइबल एरियाज कहा जाता है। बहुत शॉर्ट में बताता हूं, हमारे देश में दो शेड्यूल हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, शेड्यूल 5 एंड द शेड्यूल 6, ठीक है। शेड्यूल 6 के अंदर चार स्टेट्स मेंशन्ड है, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और आसाम। इनमें कुछ ऐसे एरियाज जो कि ट्राइबल डोमिनेटेड है, वहां पर ऑटोनोमस ट्राइबल काउंसिल के द्वारा गवर्नेंस होती है। एंड देन स्पेसिफिकली इन चार स्टेट्स के अलावा बाकी इंडिया की जो स्टेट्स हैं जहां पर ट्राइबल एरियाज या शेड्यूल एरियाज डोमिनेटेड हैं, जो ये सारी की सारी स्टेट्स हैं, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और इसको तेलंगाना को डिवाइड करके तेलंगाना, ओडिशा, छत्तीसगढ़ और झारखंड, टोटल 10 स्टेट्स हैं जिनमें कुछ एरियाज हैं जिनको शेड्यूल एरियाज कहा जाता है। इन शेड्यूल एरियाज की गवर्नेंस के लिए कुछ स्पेसिफिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी जाती है इन्हीं राज्यों के गवर्नर के ऊपर। ये फिफ्थ शेड्यूल में मेंशन है, यानी 10 स्टेट्स फिफ्थ शेड्यूल में मेंशन है एंड दीज चार स्टेट्स छठे शेड्यूल में मेंशन है। इन दोनों में स्लाइटली स्लाइटली इट्स अ डिफरेंस है। यहां पर फोकस है कि सेंट्रल गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नर के पास पावर है, गवर्नर को एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है उन शेड्यूल एरियाज की डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। वेयर शेड्यूल 6 के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस है कि यहां पे ऑटोनोमस गवर्नेंस करने के लिए थोड़ा सा ज्यादा फोकस किया गया है। तो हम बात करते हैं फिफ्थ शेड्यूल की। Fifth schedule of the constitution deals with the administration and control of schedule areas and scheduled tribes in any state except the four, ठीक है। तो टोटल वो एनी स्टेट के कहने का मतलब है टोटल 10 स्टेट्स उसके अंदर आती है जिसमें शेड्यूल एरियाज इस समय मेंशन्ड है। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ये स्पेसिफिकली सिक्स्थ शेड्यूल में मेंशन है। इंडीड आपको ये चारों के चारों नाम याद करने चाहिए। एक बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है कि सिक्स्थ शेड्यूल में कौन-कौन से स्टेट्स आते हैं, आसाम, मेघालय, त्रिपुरा एंड मिजोरम, ठीक है। अच्छा, sixth schedule of the constitution deals with the administration of tribal areas in the four north eastern states of the Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram, no doubts about it. अच्छा, सबसे पहले शेड्यूल एरियाज होते कौन से हैं? शेड्यूल एरियाज वो होते हैं जहां पे ट्राइबल पॉपुलेशन अधिक है। It's as simple as that. Schedule areas are one जहां पर ट्राइबल पॉपुलेशन ज्यादा है, या इन स्पेसिफिक एरियाज को एक स्पेशल गवर्नेंस मैकेनिज्म देने की कोशिश की जा रही है जहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट को थोड़ा सा एक्स्ट्रा रोल दिया गया है। सेंट्रल गवर्नमेंट कहने का मतलब है कि बेसिकली गवर्नर को एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटीज दी गई हैं उन स्पेसिफिक एरियाज की डेवलपमेंट के प्रोग्रेस के लिए, ठीक है। अगेन इसका मेन पर्पस क्या था? मेन पर्पस ये था कि जो ट्राइब्स होती हैं उनकी खुद की एक कल्चर होती है, सोसाइटी होती है, and to preserve and safeguard that cultural and economic interest of the scheduled tribes in the areas, ठीक है। The authority to create and administer schedule areas कहां से आती है? फिफ्थ और sixth schedule of the constitution of India. हमें मोर और लेस सारे के सारे शेड्यूल्स याद हो जाने चाहिए, ठीक है। अभी मैं जो स्पेसिफिकली हमने जो बहुत डिटेल में डिस्कस कर रखे हैं, सेवन शेड्यूल ऑलमोस्ट हर लेक्चर के बीच में आ जाता है, पांचवा और छठा इस समय हम कर ही रहे हैं, तो हमने ये पहले भी कई बार डिस्कस किया हुआ है। एट्थ शेड्यूल लैंग्वेजेस के साथ होता है, वो बहुत ही आसान वाला है। इलेवेंथ और ट्वेल्थ वो हम क्लैरिटी से कर चुके हैं क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशन के सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से एक्ट है। दसवें वाला भी हम कर चुके हैं, एंटी डिफेक्शन लॉ से रिलेटेड है, राइट। चलिए, fifth schedule protects tribal interest in the states except these four states, और sixth schedule protects tribal interest in specifically these four states. अब सवाल क्या होता है, जो ये शेड्यूल एरियाज हैं जिनको फिफ्थ शेड्यूल के अंदर शेड्यूल एरियाज डिक्लेयर कर दिया जाता है, एंड करता कौन है? That is the question, right? That's a prelims question कि कौन शेड्यूल एरियाज डिक्लेयर करेगा। It is done by president, ठीक है। जो ये फिफ्थ शेड्यूल के अंदर है, governor of the state has special responsibilities with respect to tribal population in the areas, जिसमें वो डायरेक्टिव्स इशू कर देता है स्टेट गवर्नमेंट को and limiting the effect of the acts of the central and state legislature in the schedule areas. हमने गवर्नर के बारे में पढ़, जब पढ़ते हैं, हमने पढ़ा था कि when it comes to his doing executive actions he have to take aid and advice of the council of the ministers, ठीक है। This doesn't apply to the fifth schedule areas. जो फिफ्थ शेड्यूल एरियाज के जो गवर्नर हैं उनके पास खुद की अथॉरिटी है, एक्स्ट्रा अथॉरिटी है, ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में इसमें फोकस नहीं करना है कि they can issue directives to the state government, और अगर वो चाहें तो वो कोई भी सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट का लॉ उस एरिया में लगेगा या नहीं लगेगा, ये गवर्नर इशू कर सकता है डायरेक्टिव, याद रखना। On the other hand, in the schedule areas declared as for the sixth schedule, the emphasis is on the self rule. ये हम एक बार कर चुके हैं। सेल्फ रूल का मतलब क्या है? इस स्पेसिफिक एरिया में जो सिक्स्थ शेड्यूल के ऑटोनोमस एरियाज है, इन एरियाज में स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल लॉज नहीं लगते हैं, मोर और लेस, ठीक है। जो जरूरी नहीं होते उनको लगना, गवर्नर मना कर सकता है। उनको सेल्फ रूल, उनको खुद मैनेज किया जाता है by the ट्राइबल काउंसिल्स, वो ट्राइबल काउंसिल बनती है वहां पे, ऑटोनोमस ट्राइबल काउंसिल्स, जिनके पास लेजिस्लेटिव पावर होती है, एग्जीक्यूटिव पावर होती है, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स होती हैं एंड जुडिशियल पावर्स भी होती हैं। लिमिटेशंस के साथ होती हैं सारी की सारी, but more और less completely self sustained, self rule करती हैं वो एडवाइजरी काउंसिल्स। ठीक है, सिक्स शेड्यूल वाली, नॉट द फिफ्थ में ऐसा नहीं है, तो ये कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। Tribal communities are granted considerable autonomy, they make their own laws and they receive central government funds for social and the infrastructure development. ठीक है, to enable local government, the role of governor and the state are subject to the significant limitations in the sixth schedule area. तो फिफ्थ शेड्यूल एरियाज में गवर्नर के पास काफी पावर्स हैं डायरेक्टिव्स इशू करने की, but when it comes to the sixth one थोड़ी सी लिमिटेशंस हैं। फिर दोबारा से यहां पे देखिए, ठीक है, तो हमारे पास ये है, इस समय हम जो मैप देख रहे हैं this is specifically related to the fifth schedule. क्या है ये फिफ्थ शेड्यूल? इसमें दस स्टेट्स आती हैं, दस स्टेट्स हैं। इसमें क्या है? Scheduled areas. ये शेड्यूल्ड एरियाज का मतलब क्या हुआ? ट्राइबल डोमिनेटेड एरियाज है, ठीक है। और इसका कॉन्टेक्स्ट क्या हुआ? इसमें गवर्नर को एक्स्ट्रा पावर्स दी गए हैं। Which are the states? It would be advisable अगर ये दस की दस स्टेट्स याद हो तो। हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ओडिशा, छत्तीसगढ़ एंड दी झारखंड। टोटल दस स्टेट्स, ठीक है। इसके साथ साथ ये छठा शेड्यूल है। छठा शेड्यूल पे याद रखो फिर दोबारा से, it applies only to four states of north east. Number one Meghalaya, number two Mizoram, number three Tripura, number four Assam. अच्छा, आप जो मैप देख रहे हैं इस समय, आपने यहां पर भी देखा होगा कि ये भी कुछ और है। हमारे देश में टोटल जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं वो बेसिकली लद्दाख में भी हैं, सिक्किम में भी हैं, but these two do not come under the sixth schedule. ठीक है, क्या हुआ, ये जो एरियाज जो इस समय इसमें मार्क्ड है मैप के अंदर, यहां पर चलती है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट ट्राइबल काउंसिल, यानी कि इस एरिया में मोर और लेस सेंट्रल लॉज नहीं लगते हैं, मोर और लेस स्टेट लॉज नहीं लगते हैं। वो जो ट्राइबल काउंसिल होती है वो खुद के लॉज बनाती है, खुद का एग्जीक्यूट, खुद का उनका कल्चरल सिस्टम होता है। एक लेवल तक उनके पास जुडिशियल पावर्स भी होती हैं। जैसे कि जो पांच साल तक का ऐसा कोई जुर्म जिसकी सजा पांच साल तक की होती है, तो वो बेसिकली वो खुद उसमें उनको कोर्ट जाने की जरूरत नहीं पड़ती, वो ट्राइबल काउंसिल ही, ऑटोनोमस ट्राइबल काउंसिल ही डिसाइड कर सकती है। ठीक है, ये आप स्पेसिफिकली आपको याद करने की जरूरत नहीं है कि मेघालय के अंदर तीन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, खासी हिल, जयंतिया हिल, गारो हिल्स। मिजोरम के अंदर दो हैं, तीन है सॉरी, त्रिपुरा के अंदर एक है, असम के अंदर तीन है। ठीक है, स्पेसिफिकली याद करने की जरूरत नहीं है, बट यू कैन अंडरस्टैंड कि क्या होगा। मेघालय में अगर जाएंगे गारो हिल, खासी हिल और जयंतिया हिल, ये तीन एरिया में तीन ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जहां पे नेशनल और स्टेट लॉज मोर और लेस अप्लाई नहीं होते हैं। बात करते हैं administration of the schedule areas की, दोनों के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फिफ्थ वाले पे कि आखिर ये होता क्या है। फिफ्थ शेड्यूल बना दिया और कुछ दस स्टेट्स में से ये शेड्यूल एरियाज डिक्लेयर कर दिए, तो इसका इंपैक्ट क्या होगा। Schedule areas are treated differently from other areas in the country. ठीक है, यहां पर वो ट्राइबल्स जो एबोरिजिनल्स होते हैं, जो कि original inhabitants of the places होते हैं या original inhabitants of the forest होते हैं, वो रहते हैं। ठीक है, who are socially and economically rather backward, और उनको प्रोग्रेस करने के लिए, उनको डेवलप करने के लिए, उनकी कंडीशंस को इंप्रूव करने के लिए थोड़े स्पेशल एफर्ट्स की जरूरत है। Hence this specific two schedule have been added in the Indian Constitution. अच्छा, the whole of the normal administrative machinery operating in a state is not extended to schedule areas. बात समझ गए ना? मतलब नॉर्मली जो स्टेट की एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है वो नहीं होती। यही तो फोकस है कि गवर्नर के पास एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है, तो जो लॉज हैं एक लिमिट तक लगते हैं एंड गवर्नर के पास उसमें थोड़ी सी डिस्क्रिशन अवेलेबल है इन एरियाज की प्रोटेक्शन के लिए, इन एरियाज की प्रोग्रेस के लिए। Central government, governor is basically a synonym for the central government here. अब सबसे पहले होता क्या है, ठीक है, फर्स्ट तरीके से बात करते हैं कि पहले declaration of the schedule areas. पहले तो ये पता होना चाहिए कि शेड्यूल एरियाज कौन सा हो सकता है, कौन नहीं हो सकता है। President is empowered to declare an area to be a schedule area. Practically बात की जाए तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एडवाइस करेगा, ठीक है, बट एज इनकी अगर exam के पर्सपेक्टिव से बात किया जाए तो वर्ड जो लिखा आएगा वो आएगा कि कौन शेड्यूल एरियाज डिक्लेयर डिक्लेयर कर सकता है, डेजिग्नेट कर सकता है, इट्स द प्रेसिडेंट. तो इन दस की दस स्टेट्स में जो भी शेड्यूल एरियाज हैं उनको किसने डिक्लेयर किया होगा? राष्ट्रपति जी ने। He can increase, decrease area, alter the boundary, rescind such designation, make fresh order in consultation with the governor of the state concern. ठीक है, तो गवर्नर के साथ एक बार कंसल्ट करना है, शेड्यूल एरियाज की एरिया बढ़ाना, कम करना, उसको नॉन शेड्यूल एरियाज कर देना, किसी नए जो एरिया आज तक डिक्लेयर नहीं हुआ शेड्यूल एरिया, सारी की सारी चीजों में president is basically the final authority, president declare करते हैं। ये तो तरीका हो गया शेड्यूल एरियाज को डिक्लेयर करने का। तो चलो अब हमारे पास दस स्टेट्स में शेड्यूल एरियाज डिक्लेयर हो गए। अब क्या किया जाए? Executive power of the state and the centre. ठीक है, the executive power of the state extends to the schedule areas, ऐसी कोई बात नहीं है, होता है वो उनकी स्टेट के अंदर ही आता है, तो स्टेट का ही एरिया है, वहां पर जो स्टेट की ही अथॉरिटी है, but governor has special responsibility regarding such areas. वैसे किसी भी और कॉन्टेक्स्ट में गवर्नर को हमेशा council of ministers of state की एड और एडवाइस लेनी पड़ेगी, पर इन एरियाज को जिनको प्रेसिडेंट ने डिक्लेयर कर दिया schedule areas, the governor has a much more important responsibility. क्या करता है?
He has to submit a report to the president regarding the administration of such areas. Annually या फिर जब भी प्रेसिडेंट चाहें, the executive power of the centre extends to giving directions to the state regarding the administration of the area. और सेंटर मतलब उनको स्टेट को एडमिनिस्ट्रेशन दे सकता है। अब यहां पर देखिए एक पैराडॉक्स बताता हूं आपको। आप यहां पर इस पर देखिए, he has to submit a report to president regarding the administration annually या फिर जब प्रेसिडेंट को चाहिए। This is what the number here was. अगर आपको ये कंफ्यूज कर रहा था कि what does this number mean, these are the number of reports जो कि गवर्नर ने सबमिट की हैं इन लास्ट डेकेड। ये डेकेड से भी ऊपर है, शायद दो डेकेड्स की ये डेटा है। मतलब दो डेकेड में झारखंड के गवर्नर ने शेड्यूल एरिया से संबंधित सिर्फ चार रिपोर्ट प्रेसिडेंट को सबमिट की है। मतलब देर आर सम, ऑब्वियसली इसके प्रोज एंड कॉन्स तो हम डिस्कस करेंगे ही करेंगे, but you understand the point. But हाँ, Prelims के अकॉर्डिंग या फिर किसी एमसीक्यू के अकॉर्डिंग गवर्नर को एनुअली या प्रेसिडेंट की रिक्वायरमेंट के बेसिस पे वो ऑप्शन में क्लियर हो जाएगा कि क्या पूछा गया है। एक रिपोर्ट सबमिट करती, करनी पड़ती है शेड्यूल एरियाज की डेवलपमेंट से associated to the president every year और व्हेनेवर ही रिक्वायर्स। इसके अलावा ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल, हर स्टेट जिसमें शेड्यूल एरिया होता है has to establish a tribes advisory council to advise on welfare and advancement of the scheduled tribe. अभी हम छठे शेड्यूल, छठे शेड्यूल के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्टर्न वाली जो चार हैं, कंफ्यूज मत हो जाना, वो है ऑटोनोमस ट्राइबल काउंसिल, ठीक है। There is a difference word, autonomous है वो, वो है ऑटोनोमस ट्राइबल, ये है ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल। इन दोनों में बहुत फर्क है, कंफ्यूज नहीं होना। एक तो टीएसी है और एक एटीसी है। Autonomous tribal district council, autonomous district tribal council is entirely different than the tribes advisory council. ये ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल बनती है फिफ्थ शेड्यूल एरियाज में, दस स्टेट्स के अंदर, बीस लोग होते हैं इसके अंदर, जिसमें से थ्री फोर्थ शेड्यूल ट्राइब्स के होते हैं। Similar councils have been established in a state having schedule areas but not schedule areas there in if the president so directs. भाई बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, जो इसको करेगा सुनो मेरे को ध्यान से सुनो, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, बिलीव मी, आएगा कोई भी नहीं कर पाएगा। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, this is as simple as that directly. आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि ट्राइबरी, ट्राइबल सॉरी एडवाइजरी काउंसिल ये उन स्टेट्स में बनाई जाती है जिसमें शेड्यूल एरियाज होते हैं, कंपलसरी है, जिसमें भी शेड्यूल एरिया उसमें। तो बेसिकली इसका मतलब दस स्टेट्स में होगी, बीस मेंबर होते हैं इसके अंदर, जिसमें से three by fourth tribal scheduled tribes वाले मेंबर होते हैं, ठीक है। एंड देन इंटरेस्टिंगली इनफ, जिन एरिया में शेड्यूल एरियाज नहीं है पर शेड्यूल ट्राइब्स हैं, राइट, एक सब्सटेंशियल पॉपुलेशन हो सकती है लेकिन कोई शेड्यूल एरिया डिक्लेयर नहीं हुआ, वहां पर भी ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल बनाई जा सकती है। And to remove the confusion, autonomous district tribal council is entirely different thing than tribal tribal advisory council. ये फिफ्थ शेड्यूल एरिया से एसोसिएटेड है, और ये सिक्स से है। और इसमें देखो समझने की भी बात है, फिफ्थ वाला जो है वो एडवाइजरी काउंसिल है, राइट। वहां पे सेंट्रल गवर्नमेंट को बस एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी है एरियाज को डेवलप करने के लिए, लेकिन सिक्स्थ में सेल्फ रूल के ऊपर फोकस है, तो यहां ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट ट्राइबल काउंसिल है, एक ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट जो कि ऑटोनोमस है सेल्फ में, ये ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल है, ठीक है। ये वर्ड इधर उधर होने से ही बहुत ज्यादा फर्क पड़ गया है। Definitely confusing, not to you, to other people जिन्होंने क्लास नहीं की है, ठीक है। तो ये हो गया समझ, क्लियर हो गया। Law applicable to the schedule areas, अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग बात है, अब समझने में मजा आएगा। गवर्नर बेसिकली एक्स्ट्रा पावर मिली हुई है, ही कैन डायरेक्ट कि कोई भी पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर का लॉ जरूरी नहीं है वहां शेड्यूल एरिया पे अप्लाई हो। So there is a law, कोई लॉ बना, पार्लियामेंट ने लॉ बनाया, स्टेट लेजिस्लेचर ने बनाया, अगर गवर्नर को लगता है कि ये शेड्यूल एरियाज पर नहीं लगता लगना चाहिए, he is empowered to do so. So a specific law वहां पर ना अप्लाई हो, ये गवर्नर की चॉइस पे होता है। अप्लाई विद स्पेसिफाइड मॉडिफिकेशंस, अगर जरूरत पड़ती है तो ही कैन सजेस्ट कि ऐसे मत कराओ, इस लॉ के अंदर ये पर्टिकुलर चेंजेस होने के बाद यहां पर अप्लाई होगा। And he can make regulations for the peace and good government of the schedule areas after consulting this tribary tribes advisory councils, जो कि अभी हमने बात की। अब तुम्हें एग्जैक्ट फर्क आ गया ना, आप एक स्टेट में रहते हो, you live in a town, let's say कि दिल्ली और या मुंबई में रहते हो, पार्लियामेंट का कोई भी लॉ है वो आपके ऊपर इक्वली अप्लाई होता है, राइट। uh, uh, कोई भी जो स्टेट गवर्नमेंट आपकी कोई लॉ बनाती है वो आपके ऊपर इक्वली अप्लाई होता है, and there is no ambiguity in that and there is no change that can be happen. But then there are some areas in our country, ठीक है, शेड्यूल एरियाज जो हैं, वहां पे गवर्नर डिक्लेयर कर सकता है कि कौन सा लॉ लगेगा कौन सा नहीं लगेगा, और जरूरत पड़ती है तो लॉ के बीच में कोई मॉडिफिकेशंस भी करवा सकता है, ठीक है। और ही कैन मेक रेगुलेशंस, वहां पर उसके लिए specifically tribal tribal advisory councils जो है उनसे नेगोशिएट करके अलग से रेगुलेशंस भी कर सकता है। Such regulation may prohibit or restrict the transfer of land by or among members of scheduled tribes. तो जैसे एग्जाम्पल पे कौन सी रेगुलेशन होगी भाई, जैसे छत्तीसगढ़ में जाके कोई नॉन ट्राइबल लैंड ना खरीद पाए ट्राइब से, क्योंकि ट्राइबल लोग वहां पे जो लैंड है वो थोड़ी सस्ती है। अब समझिए कि भाई पचास हजार एकड़ जमीन है, अब कोई शहरी आदमी है उसके पास कुछ एक्स्ट्रा मनी पड़ी हुई है, तो वो जाके वहां पे सौ एकड़ खरीद लेगा ट्राइब से, they would not have this information. तो इन चीजों को ताकि उनको एक्सप्लॉइट ना किया जा सके ट्राइब्स को, the government has to take an extra responsibility which according to the constitution has been bestowed in the governor of that particular state to regulate the business of money lending in relation to the scheduled tribes. चलिए ये कुछ प्लान्स हैं। उसके बाद A regulation may repeal or amend any act of parliament or the state legislature which is applicable to the scheduled areas. अब ये कोई भी रेगुलेशन जो देते हैं गवर्नर, दे सकते हैं, हटा सकते हैं, प्रेसिडेंट को एसेंट उसको करेगा ही करेंगे, ठीक है, बिना प्रेसिडेंट के एसेंट के नहीं होता है। So any regulation can be made, but वो रेगुलेशन जो भी होगी कि कौन कोई एक्ट पार्लियामेंट का लगेगा या नहीं लगेगा, स्टेट का लगेगा या नहीं लगेगा, that is finally assented by the president. Central government है, governor is an agent of the central government, right? तो फाइनल जो जॉब है वो बेसिकली फाइनल एक्चुअली कंट्रोल तो प्रेसिडेंट के पास ही है। The constitution requires the president to appoint a commission to report on administration of scheduled areas and welfare of scheduled tribes in the states. पर ये था, याद करने की जरूरत नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ था कि प्रेसिडेंट को कुछ कमीशन अपॉइंट करना है, लेकिन उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिखा हुआ था कि 10 साल के बाद करना है। तो जैसे ही 1960 हुआ, 10 साल हुए कॉन्स्टिट्यूशन को, तो इमीडिएटली एक कमीशन बनाया गया था यूएन धेबार का, 4 साल के बाद एक और बनाया गया दिलीप सिंह भूरिया का। These reports are not mentioned in Laxmikanth, इनकी क्या रिपोर्ट थी क्या नहीं थी, ये सिर्फ और सिर्फ एक छोटा सा एमसीक्यू क्वेश्चन है कि these commissions are associated with what, ठीक है। तो ये स्पेसिफिकली आप इसको बस ये पहचान लीजिएगा कि कमीशन वाज अपॉइंटेड इन 1960 और this is the popular commission, ठीक है। यूएन धेबार का जो कमीशन था वो शेड्यूल एरियाज के एडमिनिस्ट्रेशन के कॉन्टेक्स्ट में था, and the most recent one is by the Dilip Singh Bhuria, जिन्होंने 2004 में अपनी रिपोर्ट सबमिट की है। इसके ज़्यादा इसमें इसके अलावा कुछ भी नहीं करना, ठीक है। फिफ्थ शेड्यूल एरियाज में इसके अलावा कुछ भी नहीं है, there is nothing more to it, right. So just to be sure, एक बिल्कुल 1 मिनट रिवीजन, ठीक है। Fifth schedule part 10 of Indian constitution, इसके अंदर वो एरियाज हैं जो कि इन 10 स्टेट में आते हैं जिनको प्रेसिडेंट डिक्लेयर करता है, जिसमें गवर्नर को एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है इनकी गवर्नेंस की, और हमने उसमें बात की है। यहां पर स्पेसिफिकली एक इंपॉर्टेंट है tribal tribal advisory council, and then declaration करने के बाद executive power of the state and centre, centre के पास भी एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं उसकी, ट्राइबल ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल होनी चाहिए। Law applicable to schedule areas, governor basically वहां पर कौन सा लॉ अप्लाई होगा कौन सा नहीं होगा ये डिसाइड कर सकता है, इसकी उसको एम्पावरमेंट है, एंड वो फाइनली जो होगा उसका एसेंट देना पड़ेगा प्रेसिडेंट को, एंड that is it. इसके अलावा कुछ भी नहीं है। Now we have to do the sixth schedule which is actually very which is a 15 minute topic, okay? इसी के कॉन्टेक्स्ट में सिमिलर काइंड ऑफ बातें हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। हम उसको आज कर सकते हैं, but I am intentionally leaving it क्योंकि you need to process and digest what we just did in the fifth schedule, ठीक है। ये दोनों की दोनों चीजें क्योंकि बहुत ही सिमिलर हैं तो काफी ज्यादा कंफ्यूजन रहता है, so I am intentionally leaving it you with it. इसको यहीं पे स्टे करने दीजिएगा and don't read the chapter ahead. कल मैं आपको six schedule which is small 15 20 25 minutes topic, कल मैं सिक्स शेड्यूल आपको कराऊंगा, इसको भी उसी समय रिवाइज कर लेंगे, दोनों की दोनों चीजें हो जाएंगी।
and then we'll be there. If you need the PDF of this class, this is the Telegram channel that you should join for the PDF. I'll see you in the lecture number 55 discussing about the sixth schedule areas, जिसमें हमें सिर्फ और सिर्फ चार नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के बारे में डिस्कस करना है। Have a nice day.